जिम जा रहा है बॉडी बनानी है दिसिजन ले लिए ना बॉडी बनाने का तो बस अब एक बाद याद रखना दुनिया इधर की उदर हो जाए पर अब जो सोचा है वो करके दिकाना क्योंकि सिर्फ सपने देखने से बॉडी नहीं बनती दोस्त उसके लिए हर दिन जिम में जाकर पसीना बहाना पड़ता है खुद को जानवा जैसा ठीट करना पड़ता है शुरुवात में बहुत दर्द भी होगा पर याद रखना ये दर्द तभी होता है जब तेरी कमजोरिया तेरा शरी छोड़कर जा रही हो जब पसीना सूप जाएगा तेरा खुन ठंडा बंदा है और अगर तुने उस पर जित हासिल कर ली ना तो यहां कोई माई काला तुझे रोक नहीं पाएगा जाता है वो बंदा कौन है हाँ सही पहचाना वो बंदा तुख खुद है जब भी सुबा तेरा अलाम वजेगा तो मन बोलेगा स्मूज कर दे दस मिनेट आवस हो जाता है यह तुझे त्रे करना है उन दस वगों वैसे दिखना चाहाँ जिनने कोई मुटीस नहीं करता कि तेरी जित है ऐसा दिखने की इसे हर कोई मुटीस करें पर याद रखना दोस्त कुछ नहीं बदलेगा जब तक तुख खुद को नहीं बदलेगा और जिस दिन तु क्योंकि उस वक्तु कमजोग था और अब तेरे पास मौका है कुछ को फॉलाद बनाने का और अज़र तो जिन्दगी बार कुछ नहीं कर पाएगा रोज कुछ को चलेंज कर जो भी तो आज कर रहा है उससे जाला कल करने की कुछिशिकर आज पास किलो उटा रहा है तो कल दस क जब भी जिम में चाहेगा तो फुद के दिमाग को ऐसा तहियार कर कि जैसे तु जंग में जा रहा है उसको ऐसा बना कि अब गिदी पिर तकलीफ हो कितना भी दर्द हो मैं पीजे नहीं अटूंगा दर्द को कभी मत बोलना वाई मी दर्द को बोलना ट्राइ मी और अपने अगर करना है तो करना है जुरूंग वाले लोग अपने आपको ठेन करते हैं और आज सी लोग कंप्लेंट करते हैं जब तुम्हें धर्द हो तो सोचता है कि ये तुम्हारी कमजोरी थी जो पसीने से बाहर निकल रही है ये पसीना नहीं है ये तुम्हारी एक्स्ट्रा चाप्पी रो रही है जितना तुम अकेले में पसीना बहाओगे उतना ही तुम किसी दुश्मन के सामने कम खुन बहाओगे कमांडों को सिखाया जाता है एक बॉडी बिल्डर इस बात को अच्छी तरह से जानता है पर यहाँ पर तुमारा दुश्मन तुम खुन हो जिसका मन नहीं करता वर्काउट करने का जिसका मन नहीं करता सुबह उठने का जिसका मन नहीं करता वेट लिफ्टिंग का पीच में दो घूट पिलेना लेकिन अगर रुप करे जिम करना छोड़ दिया तो यह तुमारी सबसे बड़ी हार होगी अपने आप से हार जाओगे तो दुनिया तो जीत ही जाएगी फिटनेस का मतलब यह नहीं कि मुझे दूसरों से अच्छा दिखना है फिटनेस का मतलब यह है कि मुझे अपने आप कोकल से बहतर दिखाना है जैसा मैं कल था जितनी पाउर मेरे शरीर में कल थी उससे जाना आज होनी चाहिए तुमारा हाड़ वर की तुम्हें सिक्स पैक दिला सकता है आज घर पर बता देना कि मम्मी जिम जा रहा हूँ लेट आउंगा रास्ते में जाते जाते सोचना कि मैं ऐसा क्यों कर रहा हूँ किसने मुझे को दोगा दिया है मेरा किसने अपमान किया है मुझे किसने सबसे ज़दा रूराया है और अपनी हर exercise को फिर अलग अलग नाम देना जब भी कूष्टाब लगाओ तब ओ दिन याद करना जब तुम्हारे तोस्तों ने तुमको मरीयल कहा था जब भी एप्स लगाओ उपने प्यार बारे दोके को याद करना जब भी रॉनिंग करो ओ दिन याद रखना जब तुम्हें दमाले ने जाना था और तुम्हारी बस छूट गी थी अपने आपका एक रूटीन मनाओ सोना, उटना, काम करना, वर्काउट करना, पसीना, बाहना और इन सब को फिर से कल से रिपीट करना दर्थ कुछ देर होता है लेकिन प्राउड हमेशा रहता है कि मैं दूसरों से बहतर हूँ मैं दूसरों से ज्यादा फिट हूँ और तक तुम्हें वो सब करने का कॉंफिडेंस मिलेगा जो तुम पहले नहीं कर पाते थे ये कोई फरजी चीज नहीं है ये कोई मजाक नहीं है तुम्हारी टेनिंग है एक चीता की तरह टेन होना है तुम्हे जवान होना तुम तो जवान की तरह करो अगर साथ बार गिर गए तो आठ भी बार उट जाओ लाइप में उस चीज को करने में सबसे ज़्यादा मज़ाता है जब लोग बोलते हैं कि तुससे नहीं होगा तु नहीं दोर पाएगा तु बोड़ी नहीं बना पाएगा वर्काउट शुरू करना मुस्किल है लेकिन एक बार शुरू हो गया तो तुम्हें रोकना मुस्किल हो जाएगा और जब तुम एक दिन खुद उनके सामने जाओगे जो बोलता था कि ये तुम से नहीं होगा तो तुमें कुछ बोलने की जरुवत नहीं पड़ेगी अपने आप दिख जाएगा और सुन आज सी ये कच्रापट्टी खाना बंद तुम कैसे दिखते हो ये उसमें डिशाइड होता कि तुम क्या खाते हो कितना पसीना बहाते हो क्या सोचते हो और सुन पहने मारना बंद कर तुझ जिद्धी है तुझे सबसी अलग दिखना है कोई देखे तो लगे कि चट्टान का बना इंसान है ये एक बार धखा मार अपने आपको वर्काउट करने के लिए फिर तो अपने आप असीना बहाएगा और अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करके सब्सक्राइब भी कर लेना या हूँ अगर तुम जिम करने के बाद भी सुन्दर दिख रहे हो ना इसका मतलब तुमने इमानदारी से जिम नहीं किया तुम्हारी बोडी ही तुम्हारा पहला घर है जिसमें तुम रहते हो इसकी दिवारे मजबूत बनाओ बढ़ाई भी जरूरी है लेकिन बिट बाइसेप भी कुछ लोग चातें कि बोडी अपने आप बन जाएगी और कुछ ही ऐसे लोग होतें जो अपने आप बोडी बनने के सपने को छोड़ कर खुद अपने लिए पसीना भाते हैं बोडी बनाते हैं वो क्या है जो रियर लाइप एक बोडी बिल्डर रो नौर्मल इंसन को अलग बनाता है। मैं बजाता हूँ, जब उसकी बोडी दर्द करने लगती है, उसके बाद की महनदी तुम्हें बोडी बिल्डर बनाती है। जब दुनिया सुबस चार बजे नीद के आगास में सो रही हो, तब सरीर में महनद का हार्मोन दोड़ता है। जब लोग ये कंप्लेन करते हो कि आज गर्मी है, उमा सैसर्दी है, उस वक्त तुम्हारा अपने आपको पसीने में तपाना। बोडी बिल्डर एक चीज अच्छी तरह चानता है, कि तरद कुछ मिनटिया कुछ घंटे का ही है, लेकिन उसको प्राउड हमैसा रहेगा, क्योंकि वो भीड से अलग दिखेगा, उसका कॉन्फिडेंस लेवर हाई होगा। जब तुम स्ट्रेस में रहो तब दो रिपिटेशन जादा मारो, जब तुम्हारे दिमाग से सिगनल आए कि जोर आ रहा है, तब बोलना अपने आपको, अभी तुम भजा आ रहा है, कभी भी अपने वरकाउप से चीट मत करना, ये कोई गर्ल्फरेंड बॉइफरेंड नह ये पसीना नहीं है, ये तुम्हारी एक्स्ट्रा चांपी रो रही है, जितना तुम अकेले में पसीना बहाओगे, उतना ही तुम किसी दुश्मन के सामने कम खून बहाओगे, कमांडो को सिखाया जाता है, एक बोडी बिल्टर इस बात को अच्छी तरह से जानता है, पर य तुम्हारे दिमाग से सिगनल आए कि जोर आ रहा है, तब बोलने अपने आपको, अभी तुम भजा आ रहा है, कभी भी अपने वर्काउट से चीट मत करना, ये कोई गर्ल्फरेंड बॉइफरेंड नहीं है, ये तुम खुद हो, अगर करना है, जुनुन वाले लोग अपन पसीना बहाओगे, उतना ही तुम किसी दुश्मन के सामने कम खुन बहाओगे, कमांडो को सिखाया जाता है, एक बोडी बिल्टर इस बात को अच्छी तरह से जानता है, पर यहां पर तुम्हारा दुश्मन तुम खुद हो, जिसका मन नहीं करता वर्काउट करने का, जिसक मन नहीं करता वेट लिफ्टिंग का, पीच में दो घूट पे लेना, लेकिन अगर रुख गए जिम करना छोड़ दिया, तो यह तुम्हारी सबसे बड़ी हार होगी, अपने आप से हार जाओगे, तुम दुनिया तो जीत ही जाएगी, फिटनेस का मन नहीं करता है, पीच म